हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers prime channel में। हरियाणा डेली क्विज की जो क्लास है वो शुरू होने वाली है, तो जल्दी से आ जाइए। फिर जो है क्लास को शुरू करते हैं, देखते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस हैं, आप कितने क्वेश्चंस जो है सही कर पाते हैं। हम इसमें जो है डिस्कस करने वाले हैं 45 क्वेश्चंस और सभी क्वेश्चंस जो है वो इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, एससी वर्ग के कितने लोगों को हर वर्ष हरियाणा सरकार मुफ्त काशी यात्रा करवाएगी? 30,000 लोगों को, 15,000 लोगों को, 25,000 लोगों को या 5,000 लोगों को? तो हरियाणा सरकार के बारे में बताना है कि हरियाणा सरकार जो है वो एससी वर्ग के कितने लोगों को मुफ्त काशी यात्रा करवाएगी। क्या हो जाएगा सही आंसर? 5,000 यात्रियों को। ठीक है, काशी यात्रा कितने लोगों को मिलेगी? 5,000 लोगों को, जो एससी वर्ग से रिलेटेड है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के किस भाग में सबसे कम वर्षा होती है? उत्तर पूर्वी भाग में, दक्षिण पूर्वी भाग में, उत्तर पश्चिमी भाग में, दक्षिणी पश्चिमी भाग में। तो सबसे कम वर्षा कहां पर होती है? तो कहां पर होती है सबसे कम वर्षा? दक्षिण पश्चिमी भाग में जो है कम वर्षा होती है। ठीक है, नेक्स्ट है, करनाल के कल्पना चावला स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय का नाम अब बदलकर क्या किया गया है? करनाल स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय, नंद किशोर स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय, दीनदयाल स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय या जगन्नाथ स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय। करनाल में जो है कल्पना चावला स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय था, उसका नाम जो है चेंज कर दिया गया है, अब उसे किस नाम से जाना जाता है? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? दीनदयाल स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हरियाणा के मैदानी भागों में अधिकांशतः किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? पीले भूरे रंग की उपजाऊ मिट्टी, पथरीली मिट्टी, रेतीली मिट्टी या बलुई दोमट मिट्टी। तो हरियाणा के मैदानी भाग की बात हो रही है कि वहां पर किस तरीके की मिट्टी मिलती है।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पीले भूरे रंग की उपजाऊ मिट्टी पाई जाती है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन जो है सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, तोशाम पहाड़ी में मिली भगवान विष्णु के वामन अवतार की प्रतिमा किस शताब्दी की मानी जा रही है? 6वीं से 12वीं शताब्दी के बीच की, 8वीं से 10वीं शताब्दी के बीच की, 5वीं से 7वीं शताब्दी के बीच की और 12वीं से 15वीं शताब्दी के बीच की। तोशाम पहाड़ी में जो है भगवान विष्णु के वामन अवतार की प्रतिमा मिली थी, तो ये किस शताब्दी की है? ये है 8वीं से 10वीं शताब्दी के बीच की। ओके, नेक्स्ट देखिए, हरियाणा में केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ है? हिसार, चंडीगढ़, भिवानी या पानीपत? तो केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ये है हिसार में। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 6 है, नहीं सॉरी क्वेश्चन नंबर 7 है, हरियाणा में कृषि यंत्र बैंक की शुरुआत किस जिले में हुई? करनाल, पलवल, सोनीपत या फिर जींद? कृषि यंत्र बैंक की शुरुआत बतानी है हरियाणा के किस जिले में हुई। क्या हो जाएगा सही आंसर? जींद जिले में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, प्राचीन कला केंद्र नामक संस्था किससे संबंधित है? प्राचीन अवशेष संरक्षण से, संगीत से, नृत्य व लोकगीत से, रंगमंच से। तो प्राचीन कला केंद्र के बारे में बताना एक संस्था है, ये किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है संगीत से, तो बी ऑप्शन जो है सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, प्राचीन कला केंद्र नामक संस्था है कहाँ पर? अभी पढ़ा हमने ये संगीत से रिलेटेड, अब बताना कि ये कहाँ पर है। अंबाला में है, हिसार में है, यमुनानगर में है या फिर चंडीगढ़ में है? तो कहाँ पर है प्राचीन कला केंद्र? ये है चंडीगढ़ में। फोर्थ ऑप्शन जो है सही होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, हरियाणा में आइस स्केटिंग स्टेट चैंपियनशिप का आयोजन कब हुआ था? 1 जनवरी 2018, 14 जनवरी 2018, 4 जनवरी 2018 या 2 जनवरी 2018। आइस स्केटिंग स्टेट चैंपियनशिप का आयोजन हरियाणा में कब हुआ था? ये हुआ था 4 जनवरी 2018 को। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, शिवालिक की पहाड़ियों से हरियाणा प्रदेश की कौन सी नदी निकलती है? घाघरा, मारकंडा, टांगरी या ये सभी? शिवालिक की पहाड़ियों से, तो आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी नदियां जो है कहां से निकलती है? शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती है। घाघरा हो, मारकंडा हो या फिर टांगरी हो। ठीक है, नेक्स्ट है, हरियाणा का कौन सा प्राकृतिक भाग सबसे बड़ा है? शिवालिक का पहाड़ी भाग, रेतीला भाग, मैदानी भाग, अरावली की पहाड़ियों का शुष्क मैदानी भाग। कौन सा जो भाग जो है हरियाणा में सबसे बड़ा है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? मैदानी भाग। ठीक है, मैदानी भाग I think 93% जो भाग है हरियाणा का वो कैसा है? मैदानी है, तो इसलिए मैदानी भाग सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध वीवीपुर व नजफगढ़ नामक झीलें हरियाणा के किस प्राकृतिक क्षेत्र में स्थित हैं? मैदानी क्षेत्र में, रेतीला क्षेत्र में, शिवालिक का पहाड़ी क्षेत्र में या अरावली की पहाड़ियों का शुष्क मैदानी भाग में? वीवीपुर व नजफगढ़ नामक झीलें बतानी है कि किस प्राकृतिक क्षेत्र में स्थित हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो झीलें हैं ये पड़ती हैं दिल्ली के आसपास, तो ये है मैदानी क्षेत्र में। ठीक है, नेक्स्ट है, श्रीकंठ जनपद किस जिले को कहा जाता है? भिवानी को, कुरुक्षेत्र को, रोहतक को या हिसार को? श्रीकंठ जनपद ये किस जिले को कहा जाता है? ये कहा जाता है कुरुक्षेत्र को। ठीक है, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा का हरियाला नाम किस पुराण में है? स्कंद पुराण में, विष्णु पुराण में, महापुराण में या शिव पुराण में? हरियाणा का हरियाला नाम ये किस पुराण में है? तो ये है स्कंद पुराण में। ठीक है, हरियाणा का हरियाल नाम किस पुराण में है? स्कंद पुराण में। नेक्स्ट है, हरियाणा के कौन कौन से नाम प्रचलित थे? हरियाणा, हरियाणाऊ, हरियाणा या ये सभी? तो क्या राइट आंसर हो जाएगा? ये सभी जो है नाम प्रचलित थे हरियाणा के। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हरियाणा शब्द किस कृति में प्राप्त हुआ है? पाशना हचरी, महापुराण, ए और बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हरियाणा शब्द जो है वो कहाँ से प्राप्त हुआ है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? पाश ना हचरियू में से। ठीक है, किस वेद में हरियाणा की दो नदियों का उल्लेख है जो आज विलुप्त हैं? ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद या उपरोक्त में से कोई नहीं। हरियाणा की दो नदियों का उल्लेख जो है इनमें से किस वेद में किया गया है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? ऋग्वेद। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, शिवालिक की पहाड़ियां हरियाणा के किस भाग में स्थित है? उत्तर पूर्वी भाग में, दक्षिण पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी या दक्षिण पूर्व? शिवालिक की पहाड़ियां ये पंचकुला साइड है, तो इससे आपको पता चल जाएगा अगर अपने हरियाणा का मैप देखा है तो कहाँ पर हरियाणा के किस भाग में है? उत्तर पूर्वी भाग में। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा का ऐसा कौन सा जिला है जिसका मुख्यालय वहां नहीं है? रेवाड़ी, झज्जर, पंचकुला, महेंद्रगढ़।
तो कौन सा जिला ऐसा जिसका मुख्यालय वहां नहीं है? तो वो है महेंद्रगढ़। ठीक है, बहुत बार पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट देखिए, अरावली की पहाड़ियां अधिकांश किस जिले में है? रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, गुरुग्राम या भिवानी? तो कहां पर पाई जाती हैं अरावली की पहाड़ियां? राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुरुग्राम में। ठीक है, गुरुग्राम और मेवात का जो क्षेत्र है वहां पर पाई जाती है अरावली की पहाड़ियां। नेक्स्ट है, हरियाणा में मुख्य रूप से कितनी झीलें हैं? 6, 5, 12 या 10? टोटल झीलें बतानी है हरियाणा में कितनी झीलें हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हरियाणा में 6 झीलें हैं। ठीक है, कितनी झीलें हैं? 6 झीलें। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा में आउटसोर्सिंग और डीसी रेट की नौकरियों में एससी वर्ग को कितना आरक्षण दिया गया है? 12%, 10%, 5% या 6%? आउटसोर्सिंग और डीसी रेट की जो नौकरियां हैं उसमें एससी जो वर्ग है उसे कितना आरक्षण दिया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 10% आरक्षण। ठीक है, 10%। नेक्स्ट है, पूर्वी हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमा पर कौन सी नदी बहती है? गंगा, सरस्वती, घग्गर या यमुना? पूर्वी हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमा पर कौन सी नदी है? यमुना नदी। ठीक है, हरियाणा और उत्तर प्रदेश को जो अलग करने का काम है, मतलब सीमा जो बनाती है हरियाणा और उत्तर प्रदेश के बीच, वो कौन सी नदी बनाती है? यमुना नदी ही बनाती है। ठीक है, नेक्स्ट है, वर्ष 2018 में हरियाणा राज्य में कितने पत्रकारों और मातृभाषा सत्याग्रहियों की पेंशन को मंजूरी मिली है? 163 पत्रकारों और 393 मातृभाषा सत्याग्रहियों को, 3 पत्रकारों और 93 मातृभाषा सत्याग्रहियों को, या 63 पत्रकारों और 193 मातृभाषा सत्याग्रहियों को। तो कितनों को जो है पेंशन की मंजूरी मिली है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? 63 पत्रकार और 193 मातृभाषा सत्याग्रहियों को। ठीक है, नेक्स्ट है, हरियाणा प्रदेश में वर्षा का वार्षिक औसत कितना है? 40 सेंटीमीटर, 42 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर या 55 सेंटीमीटर? वर्षा का वार्षिक औसत बताना है हरियाणा में कितना है। तो क्या हो जाएगा सही आंसर? वार्षिक औसत है 45 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर तक। 8वीं महिला sub junior national hockey championship आयोजन की शुरुआत कब हुई? 10 जनवरी 2018, फरवरी 2018, मार्च 2018। तो ये बहुत पुराना क्वेश्चन हो गया I think. National hockey championship आयोजन ये हुआ था 10 जनवरी 2018 को हिसार में। ये याद रखिए, हिसार में हुआ था। कहाँ हुआ था ये पूछ सकते हैं, तो हिसार में। ठीक है, हरियाणा के किस भाग में वर्षा अधिक होती है? दक्षिण पश्चिमी भाग में, उत्तर पूर्वी भाग में, उत्तर पश्चिमी भाग या दक्षिण पूर्वी भाग में?
तो वर्षा सबसे ज्यादा कहाँ पर होती है? शिवालिक की पहाड़ियों की तरफ होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर पूर्वी भाग में। बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है, प्रवासी भारतीय दिवस की शुरुआत कब व किसने की? 2003 में अटल बिहारी वाजपेयी ने, 2006 में मनमोहन सिंह ने, 2002 में अटल बिहारी वाजपेयी ने या 2010 में मनमोहन सिंह ने। प्रवासी भारतीय दिवस इसकी शुरुआत किसने की थी? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? 2003 में अटल बिहारी वाजपेयी ने की थी। ठीक। हरियाणा के उत्तर में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश स्थित है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश या राजस्थान? तो हरियाणा के उत्तर में बताना है। तो हरियाणा के अगर उत्तर की बात करें तो हरियाणा के उत्तर में है हिमाचल प्रदेश। ठीक है, ऊपर की कौन तरफ कौन है? हिमाचल प्रदेश है। फिर यहाँ पे उत्तर पश्चिम में जो है, या फिर सिर्फ पश्चिम में कहे जाए तो वो है पंजाब। और यहाँ पर नीचे की तरफ आप कह सकते हैं हरियाणा के दक्षिण या फिर दक्षिण पश्चिम कह लीजिए, तो कौन है? राजस्थान है। सिर्फ ये भी पूछ सकते हैं कि हरियाणा के पश्चिम में कौन है, और अगर पंजाब ऑप्शन में नहीं है तो ऑब्वियस है राजस्थान आंसर हो जाएगा वहां पे। ठीक है, और इस साइड जो है वो कौन कौन है? दिल्ली है पूर्व की साइड, उत्तर प्रदेश है और उत्तराखंड है। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। तो यहाँ पे कौन सा होगा? हिमाचल प्रदेश जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा के पश्चिम में कौन सा प्रदेश स्थित है? पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या हिमाचल प्रदेश। तो कौन सा है हरियाणा के पश्चिम में? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान, क्योंकि वो बिल्कुल पश्चिम में ही हो गया, या फिर दक्षिण भी कह सकते हैं, लेकिन ज़्यादा जो है वो पश्चिम में ही है हरियाणा के, तो इसलिए राजस्थान जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हरियाणा का मैदानी भाग समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर स्थित है? 200 से 300 मीटर, 150 से 180 मीटर, 300 से 600 मीटर या फिर 200 से 400 मीटर। मैदानी भाग बचाना है कि समुद्र तल से उसकी ऊंचाई कितनी है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? 200 से 300 मीटर तक। ठीक है, हरियाणा का वह पहला शहर जहां पर सीसीटीवी चालान सिस्टम लागू किया गया है? हिसार, अंबाला, रेवाड़ी या फिर यमुनानगर। सीसीटीवी चालान सिस्टम बताना है कि हरियाणा में कहां पर लागू किया गया है। कौन सा है हरियाणा का वो पहला शहर जहां पर सीसीटीवी चालान सिस्टम लागू किया गया है? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? कहां पर लागू किया गया है? ये लागू किया गया है यमुना नगर में। ठीक है, डी ऑप्शन जो है सही होगा यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हरियाणा में पंचायतों की संख्या कितनी है? 3562, 6204, 5578 या 6624। पंचायतों की संख्या बतानी है हरियाणा में कितनी है।
तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? 6204 है। ठीक है। दिव्यावदान में किन नगरों का उल्लेख हुआ है? रोहतक, अग्रोहा, ए और बी दोनों या सोनीपत? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दिव्यावदान में इन दोनों का ही उल्लेख है, रोहतक और अग्रोहा दोनों का। अंत्योदय सेवा केंद्र में कितनी सरकारी योजनाओं की जानकारी मिलेगी? 150 से ज्यादा, 200, 250 से ज्यादा या 300 से ज्यादा? कितनी सरकारी योजनाओं की जानकारी मिलेगी अंत्योदय सेवा केंद्रों से? राइट आंसर क्या हो जाएगा? 300 से ज्यादा। ठीक है। मध्य प्रदेश के बाद अब किस प्रदेश में 12 साल तक की बच्ची से रेप के दोषी को कम से कम 14 साल की जेल या फांसी की सजा होगी? राजस्थान, मणिपुर, केरल या हरियाणा? तो सबसे पहले जो है ऐसा कहां पर किया गया? मध्य प्रदेश में, जहां पर बच्ची से रेप के दोषी को क्या दी जाएगी? या तो फांसी की सजा या 14 साल की जेल। और उसके बाद ऐसा करने वाला और कौन सा राज्य है? तो वो है हरियाणा। ठीक है। नेक्स्ट है, अशोक का टोपरा स्तंभ किस जिले से प्राप्त हुआ? अंबाला, रोहतक, सोनीपत या फरीदाबाद? अशोक का टोपरा स्तंभ तो ये किस जिले से प्राप्त हुआ है? अंबाला से। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा में state university of visual and performing art कहां पर है? हिसार, करनाल, रोहतक या सोनीपत? कहां पर है state university of visual and performing art? ये है रोहतक में। थर्ड ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा सरकार ने सफाई कर्मचारियों के लिए किस आयोग का गठन किया? स्वच्छ हरियाणा कर्मचारी आयोग, हरियाणा सफाई कर्मचारी आयोग, हरियाणा सफाई आयोग या इनमें से कोई नहीं? हरियाणा सरकार ने सफाई कर्मचारियों के लिए कौन सा आयोग का गठन किया है? क्या हो जाएगा सही आंसर? हरियाणा सफाई कर्मचारी आयोग का। ठीक है, बी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट है, भारत सरकार में कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? अनिल विज, ओम प्रकाश धनखड़, राधा मोहन सिंह, दुष्यंत चौटाला। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री बताने हैं कौन है? क्या हो जाएगा राइट आंसर? राधा मोहन सिंह है। ठीक है। नेक्स्ट है, हरियाणा पुलिस का नाम प्रश्नोत्तरी स्पर्धा के लिए किस बुक में शामिल हुआ है? Limca book, Guinness book, World Bank book या विश्व पुलिस बुक? प्रश्नोत्तरी स्पर्धा के लिए किस बुक में शामिल हुआ है हरियाणा पुलिस का नाम? लिम्का बुक में। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही होगा। ओके, लास्ट क्वेश्चन है, किस प्रदेश में नशा मुक्ति केंद्र चलाने वालों को लाइसेंस लेना पड़ेगा? राजस्थान, पंजाब, हरियाणा या महाराष्ट्र? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? हरियाणा में। हरियाणा में नशा मुक्ति केंद्र जो चलाते हैं उन्हें भी अब क्या लेना पड़ेगा? लाइसेंस लेना पड़ेगा। ठीक है, तो ये थे हरियाणा से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्विज देखेंगे। Thank you so much.